जय श्री राम, जय हनुमान जी। दोस्तों, हर बार की तरह मैं इस बार भी एक नया वीडियो आप लोगों की सेवा में लेके आया हूँ। हमारे पास लगातार लोगों की शिकायत आ रही थी कि गुरुजी कुछ ऐसा उपाय बताएँ जिससे हमारे पैसे डूबे हुए हैं, या मैं यहाँ फंस गया हूँ, मेरी संपत्ति फंस गई है, या किसी ने मेरे को धोखा दे दिया है, तो ये मेरे पैसे निकल जाएं। कुछ उपाय बताइए। तो इसमें देखिए कई तरह की घटनाएं होती है। कुछ लोग ऐसे होते हैं कि चकमा दिया और पैसा लिया आपसे और फिर वो लापता हो गए, फिर उनका कोई ट्रेस आउट नहीं होता है, या वो कई बार मोबाइल बंद कर दिए, या अपना मकान बदल दिए, अपना ठिकाना बदल दिए। कई तरह की घटनाएं होती है। कई लोग ऐसे हैं कि रहते तो हैं, आज दे देंगे, कल दे देंगे, एक महीने के बाद दे देंगे, दो महीने, अभी ये स्थिति सही नहीं है, उस तरह से भी फंसा कर रहते हैं, लेकिन उनके अंदर से नीयत नहीं होती है आपके पैसे को लौटाने के। और इसकी परसेंटेज बहुत ज़्यादा है और बढ़ती ही जा रही है। लोग एक दूसरे को हड़पने में लगे हैं। तो पैसे की प्रॉब्लम्स अगर आपके पास इस तरह की है, आप कहीं फंस गए हैं, आपके पैसे फंस गए हैं, आपकी संपत्ति फंस गई है, तो मैं हनुमान जी की कृपा से ज्योतिष का कुछ ऐसा उपाय आपको बताना चाह रहा हूँ जिसे आप करें। नंबर एक, अमावस्या या पूर्णिमा को तांबे के लोटे में लाल मिर्च के ग्यारह बीज डाल के आप भगवान सूर्य को अर्घ देना शुरू कर दें तथा मंत्र जपें ओम आदित्याय नमः, और कम से कम एक सौ आठ बार जाप करें। यदि इसके साथ सत्ताईस बार गायत्री मंत्र का जाप कर देते हैं तो ये अति उत्तम, सोना में सुहागा, ये आपको काम करेगा। दोस्तों, इसके बाद दूसरा उपाय मैं जो बताना जा रहा हूँ उस आप गौर से सुनेंगे। हनुमान जी की कृपा से डूबा हुआ धन मिलता है। शनिवार को दक्षिण दिशा में मुंह करके प्रभु हनुमान के चित्र के सामने सरसों के तेल का दीपक जलाएं। दीपक में लौंग, राई और कपूर डालकर बजरंग बाण का तीन बार पाठ करें और हनुमान जी से अपनी प्रार्थना करें कि हमारे ये पैसे प्रभु निकलवा दें, इस आदमी के पास ये मेरे पैसे फंसे हुए हैं। यदि फिर भी ना सफलता मिले तो इक्कीस शनिवार को यह कार्य करें। माने हर शनिवार हर शनिवार आपको ये करते रहना है ताकि इसे सफलता आपको जल्दी मिल जाए। इस संबंध में ज्योतिष के कुछ मंत्र वगैरह हैं जिसमें सबसे इफेक्टिव एक मंत्र है ओम क्रीं कृष्णाय नमः। फिर से सुनिएगा, ओम क्रीं कृष्णाय नमः। अब चौथी उपाय दोस्तों मैं बताऊंगा। सुनसान जगह पर काली मिर्च के दाने को ले जाकर एक आसमान में बाकी चार दिशाओं में छोड़ दें। यानी कि आपको पांच काली मिर्च के दाने को लेके जाना होगा और एक आसमान में और चारों दिशाओं में आप उसे छोड़ देंगे। फिर आप घर आ जाएं। बस ध्यान रखना है कि पीछे पलट के नहीं देखना है और घर आके सबसे पहले पैर धुल लें। ये उपाय भी काफ़ी कारगर लोगों ने बताया है मुझे। पांचवा टिप्स मैं आपको दे रहा हूँ, आटे के दीपक दो तरफ बाती हो, एक आटे के दीपक बनाएंगे जिसके दोनों तरफ बाती बना दें, बाती रख लें। तिल का तेल, उसमें थोड़ा सा पीली सरसों उस दीपक में डाल दें और किसी बटुक भैरव मंदिर में शाम के टाइम में जाकर जला दें और अपना नाम, दुख तथा शत्रु का नाम और रकम और घटना बता दें। और उस टाइम में आपको बोलना है ओम सोम सो भैरवाय स्वाहा, इसका 108 बार जाप करें। फिर से सुन लें, ओम सो सो भैरवाय स्वाहा। देखिए, यहाँ एक दिक्कत आपको आएगी कि सब लोगों के गांव, गली, घर, मोहल्ले में आसपास भैरव बटुक जी का मंदिर नहीं होगा। तब क्या करें कि किसी पीपल के पेड़ के पास जाके इसका जाप करें और शनिवार को करें तो बहुत ही अच्छा होगा। इसके बाद छठा एक टिप्स बता रहा हूँ आपको, शुक्ल पक्ष के बुधवार को कपूर के काजल से, कपूर को जला के उसका कागल, ए, काजल बनाइए और उस व्यक्ति का उस काजल से भोजपत्र पर नाम लिख दीजिए और उस भोजपत्र को ले जाके किसी भारी वजनी पत्थर वगैरह के नीचे दबा दीजिए, तो उसके सीने के ऊपर समझे कि भार पड़ जाएगा और वो पीड़ित होकर आपके पैसे लौटाने के लिए मजबूर होगा। कई बार एक और उपाय है जो बहुत कारगर होती है, वो सातवां नंबर टिप्स है, हनुमान जी के गद्दे के नीचे अपनी प्रार्थना लाल पेन से लिखकर मंगलवार को या शनिवार को रख दें, उस व्यक्ति का नाम लिख दें, अपनी रकम रख दें और हनुमान जी से प्रार्थना करें कि हनुमान जी, ये इस आदमी ने हमारे साथ बेईमानी किया है और इसकी नीयत बदल गई है और आप अपनी कृपा हम पर बरसाएं ताकि ये मेरा काम हो जाए, मेरा डूबा रकम आ जाए। दोस्तों, हमें पूर्ण विश्वास है कि आपको हमारे ये बताए हुए सारे टिप्स पसंद आएंगे। अपने सुविधा के अनुसार, समय के अनुसार आप इन उपायों को करें, आपको लाभ मिलेगा। क्योंकि मेरी मंशा सिर्फ ये है कि इस तरह के समाज में जो लोग पीड़ित हो गए हैं उनका कल्याण हो। जय श्री राम, जय हनुमान जी।